गुड मॉर्निंग एवरीवन हम आज देखेंगे IDM के बारे में integrated disease management क्या है और इसकी डेफिनेशन क्या है, इसके एम्स क्या है, क्या ऑब्जेक्टिव्स है बेनिफिट और डिसएडवांटेजेस के बारे में और हमें क्यों ज़रूरत पड़ी IDM अप्लाई करने की। तो सबसे पहले देखते हैं कि IDM होता क्या है integrated disease management तो ये क्या है कि ये एक प्रैक्टिस होती है of using a range of measure to prevent and management disease in crop like IDM में हम क्या करते हैं कि हमारी कोई कोई फ़ील्ड है, उसमें डिज़ीज़ आई हुई है तो हम उसको कंट्रोल करेंगे और फर्दर डिज़ीज़ ना आए, उसको प्रिवेंट करेंगे। मतलब उसकी नए पैथोजन की एंट्री को प्रिवेंट करेंगे और डिज़ीज़ को मैनेजमेंट करेंगे, ठीक है? तो डेफिनेशन डेफिनेशन देखते हैं कि एक अप्रोच होती है that attempt to all use all methods of control control of disease of crops for best control result with less cost and less damage to the environment by using cultural biological and physical method of management तो इसमें यही है कि IDM में हमारे पास जितने भी अवेलेबल रिसोर्सेज होते हैं लाइक फ़िज़िकल केमिकल मैकेनिकल जो भी मेथड्स हैं, हम सबका यूज़ करेंगे और हमें इस क्यों करेंगे यूज़ क्योंकि हमें बेस्ट रिज़ल्ट चाहिए इजीली हमारी डिज़ीज़ कंट्रोल हो जाए और वो भी लेस डैमेज कर एनवायरनमेंट पे, ठीक है? एनवायरनमेंट पे कोई भी उसका नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं होना चाहिए। लाइक हम अगर only fertilizer chemical fertilizer use करें पेस्टिसाइड यूज़ करें तो उसका एनवायरनमेंट पे काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। तो हम देखेंगे कि उसका एनवायरनमेंट पे कोई ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं पड़ना चाहिए और लेस कॉस्ट पे होनी चाहिए, क्योंकि आफ्टर ऑल IDM यूज़ कौन करेगा? फार्मर करेगा। तो अगर कितना भी इफ़ेक्टिव हो फार्मर तब तक उस चीज़ को अडोप्ट नहीं करेगा जब तक वो कॉस्ट इफ़ेक्टिव हो। तो हमें इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि वो एक कॉस्ट इफ़ेक्टिव हो और उसका एनवायरनमेंट पे इफ़ेक्ट कम पड़े नेगेटिव इफ़ेक्ट कम पड़े। तो इसमें हम जैसे cultural practices like deep ploughing वगैरह फ़ील्ड सैनिटेशन वो यूज़ करेंगे। बायोलॉजिकल कंट्रोल जैसे कि प्रीडेटर पैरासिट जो बायोलॉजिकल एजेंट्स होते हैं उनका यूज़ करेंगे। फ़िज़िकल मेथड ऑफ़ मैनेजमेंट और फ़िज़िकल मेथड में भी बहुत सारे मेथड्स होंगे, ठीक है? तो जैसे हम वहाँ पे फर्टिलाइज़र मैकेनिकल फर्टिलाइज़र केमिकल वगैरह हम सारी चीज़ों का यूज़ करेंगे बट एक स्पेसिफिक अमाउंट में और सबका कॉम्बिनेशन होगा ताकि उसकी प्राइस भी कम हो और इजीली हमें बेस्ट रिज़ल्ट मिल सके। फिर आईडी IDM के एम्स क्या होते हैं? तो eradication of pathogen and prevent loss above ETL इसमें क्या बोल रहा है कि इरेडिकेट करना पैथोजन को लाइक हमारे फ़ील्ड से कम्प्लीटली हम पैथोजन को वहाँ से रिमूव करेंगे, ठीक है ना? तो वो कर सकते हैं हम कैसे कि ऐसे सीड क्वारंटाइन वगैरह, ठीक है? उन सीड को क्वारंटाइन करेंगे सीड ट्रीट करके फिर यूज़ करेंगे, जो हम प्लांट मटेरियल्स यूज़ ले रहे हैं ट्यूबर्स वगैरह, वो भी इन्फेक्शन फ्री होने चाहिए, ठीक है, जो हम फ़ील्ड सेलेक्ट कर रहे हैं, वो फ़ील्ड भी पहले से उसमें कोई डिजीज़ नहीं होनी चाहिए या फिर ऐसे देख सकते हैं कि फ़ील्ड में जो कंडीशन है वो फेवरेबल नहीं होनी चाहिए डिजीज़ डेवलपमेंट के लिए और सोइंग भी इफ़ेक्ट करती है। लाइक हम अगर अर्ली सोइंग कर देंगे तो पैथोजन का अटैक नहीं होगा। उसके बाद में ये बोल रहे हैं कि prevent loss above ETL ETL क्या होता है? इकोनॉमिकल थ्रेशोल्ड लेवल तो ईटीएल पे क्या करेंगे हम? इकोनॉमिकल थ्रेशोल्ड लेवल तो ईटीएल एक ऐसा लेवल होता है, अगर यहाँ तक हमारा कोई भी पेस्ट इंसेक्ट डैमेज कर रहा है, कोई बात नहीं, वो बियरेबल है, वो उसके लिए फार्मर कोई भी अप्लीकेशन नहीं करेंगे, जैसे फर्टिलाइजर वगैरह केमिकल कंट्रोल कुछ भी नहीं अप्लाई करेगा, वो हमारी इकोनॉमिक लॉस नहीं करेगा। लेकिन जब बात ईटीएल के ऊपर पहुँच जाती है, तब दिक्कत आती है कि इससे अगर ज़्यादा हो गया तो हमारा रिस्क ज़्यादा होगा, हमारी क्रॉप में ज़्यादा लॉस होगा तो उसके लिए हमें फिर अप्लीकेशन डाल, वहाँ पे फर्टिलाइज़र वगैरह उनका यूज़ करना पड़ेगा। फिर है कि IDM based on PDM principle plant disease management के प्रिंसिपल पर बेस्ड होता है। तो इसमें दो अप्रोच आती है, एक होती है management of single disease of crop और management of overall plant health. Like एक तो है कि जैसे मेरा पटेटो का क्रॉप है, उसमें लेट ब्लाइट आई हुई है तो मैं IDM सिर्फ़ उस लेट ब्लाइट के लिए ही अप्लाई कर रही हूँ, उसको ध्यान रख के तो वो एक सिंगल क्रॉप के लिए हो गया। और एक है कि मैंने सिंगल डिज़ीज़ के लिए हो गया ना क्रॉप में, और एक होता है मैं ओवरऑल हेल्थ देख रही हूँ कि उसकी क्वालिटी भी इंप्रूव हो, मैं साथ में कुछ कल्चरल प्रैक्टिसेस भी ऐड कर दूँगी, इरिगेशन अच्छे से दूँगी ताकि उसकी क्वालिटी यील्ड भी ज़्यादा हो, तो वो ओवरऑल हेल्थ होगी प्लांट की। उसके बाद में हम देखते हैं कि नीड ऑफ़ IDM, तो integrated disease मैनेजमेंट की हमें ज़रूरत क्यों पड़ी। तो सबसे पहले इसमें देखिए for determine determine the effectiveness of input, like अगर integrated disease मैनेजमेंट से मेरे को ये पता चल सकता है कि मैं जो अपने सीड, फर्टिलाइज़र या फिर इरिगेशन दे रही हूँ वो कितना इफेक्टिव है, ठीक है, क्योंकि अलग अलग मॉड्यूल्स होते हैं इसमें। जैसे मैंने पहले अपने फील्ड में एक स्प्रे किया कार्बेंडाजीन का, ठीक है, तो उससे या बेस्टीन का, तो मेरे को उससे पता चला ना कि कितनी परसेंट डिजीज़ कंट्रोल हुई है, तो हम उसकी इफेक्टिवनेस देख सकते हैं। और उसके बाद में इससे एनवायरमेंटल पोल्यूशन कम होता है, जैसे कि हमने ऊपर पढ़ा था कि ये एनवायरमेंटल पोल्यूशन मिनिमम कर होता है इससे, ठीक है। फिर development of integrated plant protective strategies, like plant की हेल्थ पे भी कोई नेगेटिव इंपैक्ट नहीं पड़ रहा है, ठीक है, प्रोटेक्ट कर रहे हैं हम प्लांट को, तो ये ओवरऑल बेनिफिशियल ही होती है कंपेयर टू जैसे वो हमारे केमिकल फर्टिलाइजर वगैरह हम यूज़ कर रहे हैं, तो उससे ये बेटर ही है। उसके बाद में हमारे ऑब्जेक्टिव क्या क्या है यूज़ करने के IDM को, तो सबसे पहला ऑब्जेक्टिव होता है कि हम रिड्यूस करते हैं न्यू प्लांट डिजीज इंट्रोडक्शन को। लाइक हमारा कोई फील्ड है, ठीक है, ये कोई फील्ड है, अब इसमें कोई नई डिजीज ना आए, उसको हम IDM से, ये हमारा ऑब्जेक्टिव है कि हम नई नए पैथोजन की एंट्री को प्रिवेंट करेंगे। लाइक हम फील्ड में उसमें वहाँ पे क्वारंटाइन लगा देंगे, सीड इंस्पेक्शन करेंगे, तो वहाँ पे नया पैथोजन नहीं आएगा। और क्या करेंगे, अवॉइड करेंगे condition that suitable for disease development, like वही planting time, manual selection, like इंसान ऐसे फील्ड को, ह्यूमन ऐसे फील्ड को सिलेक्ट कर रहा है ना जहाँ पे डिजीज़ के लिए कंडीशन फेवरेबल ही नहीं है, तो वो नहीं आएगी ना, रेजिस्टेंट वेराइटी ले लेंगे हम, तो वही है कि अवॉइड करेंगे सुटेबल कंडीशंस को, ठीक है। हम अब पैथोजन और होस्ट के इंट्रैक्शन को ही नहीं होने दे रहे हैं, वो जो जिस टाइम पे वो इंटरेक्ट कर रहे हैं, हम उस टाइम को ही अवॉइड कर रहे हैं, ठीक है? तो उसके बाद में हम देखते हैं important of IDM. Importance of IDM क्या है? तो सबसे पहले ये क्या करता है, जो हमारा प्राइमरी इनोकुलम है उसके पोटेंशियल को रिड्यूस करेगा और उसकी क्वांटिटी रिड्यूस करेगा। अगर देखो ना, जितना ज़्यादा प्राइमरी इनोकुलम होगा डिजीज का इन्फेक्शन उतना ही ज़्यादा होगा और उतनी ही ज़्यादा वो स्प्रेड होगी, उसमें उतना ज़्यादा पोटेंशियल होगा डिजीज कोज करने का। तो अगर हम अपने प्राइमरी इनोकुलम को ही रिड्यूस कर देंगे तो डिजीज कम होगी ना। जैसे कोई सोइल बॉर्न पैथोजन है, ठीक है, तो हम सोइल सोलराइजेशन कर रहे हैं, हमने डीप्लोइंग कर दी, उनके जो वहाँ पे पैथोजन जो हाइबरनेट कर रहे हैं उनको एक्सपोज कर दिया, तो एक्सपोज करने से क्या हुआ, उसका प्राइमरी इनोकुलम का पोटेंशियल कम हो गया ना, तो अब वो डिजीज कम फैलेगी। उसके बाद में रेजिस्टेंस ज़्यादा हो गया, अगर प्लांट में रेजिस्टेंस ज़्यादा हुआ तो अल्टीमेटली डिजीज कम होगी, ठीक है। ऑल्सो और स्लो सेकेंडरी स्प्रेड, देखो जितना भी सेकेंडरी स्प्रेड है वो रेन रेन के थ्रू होगा या विंड के, इंसेक्ट वेक्टर्स कुछ उनके थ्रू होगा, तो हम अगर उसके सेकेंडरी स्प्रेड की चेन को ही ब्रेक कर देंगे तो डिजीज का डेवलपमेंट कम होगा ना। जैसे हमने उसके अब धीरे धीरे सेकेंडरी स्प्रेड होगा तो डिजीज भी कम ही फैलेगी ना, एक हमारे एक टाइम पीरियड में वो उसका पोटेंशियल कम हो जाएगा, वो उतनी सीवियर नहीं होगी जितनी होनी चाहिए थी। जैसे अगर कोई डिजीज है उसका सेकेंडरी स्प्रेड फास्ट होगा तो वो ज़्यादा इन्फेक्शन कोज करेगी। अब कोई डिजीज है जिसका सेकेंडरी स्प्रेड कम होगा तो वो कम इन्फेक्शन कोज करेगी। उसके बाद में देखें डिले ऑनसेट ऑफ डिजीज, ये डिजीज के ऑनसेट को ही डिले कर देंगे ताकि वो डिजीज जिस टाइम आनी चाहिए थी वो आएगी ही नहीं उस टाइम। उसके बाद provide good health for plant and prevent the and prevent the loss of disease. Plant की भी हेल्थ अच्छी होनी चाहिए, उसके लिए हमें बहुत सारे मेजरमेंट्स हम यूज़ कर सकते हैं लाइक कल्चरल प्रैक्टिसेस वगैरह। तो ओवरऑल हम प्लांट की हेल्थ भी देखेंगे, हमारी यील्ड अच्छी आनी चाहिए, ठीक है। तो अब हम देखते हैं IDM based on principle of PDM कि IDM के प्रिंसिपल क्या क्या है। तो जो प्लांट डिजीज मैनेजमेंट के प्रिंसिपल है वही सेम IDM के भी प्रिंसिपल है। इसमें सबसे पहले आ गया avoidance, exclusion, eradication, protection, disease resistance और थेरेपी। तो अवॉइडेंस में क्या आएगा? अवॉइडेंस में कि हम जो हमारा पैथोजन है और जो क्रॉप है उसमें जो ससेप्टेबल स्टेज होती है होस्ट की, उसको और पैथोजन के इंट्रैक्शन को अवॉइड कर देंगे। लाइक हम उस टाइम पे सोइंग नहीं करेंगे जिस टाइम पर डिजीज आ रही है, हम वो फील्ड सेलेक्ट नहीं करेंगे जहाँ पे ज़्यादा फेवरेबल कंडीशन है, हम प्लांटिंग मटेरियल ट्यूबर्स, रूट्स वगैरह या सीड ऐसे लेंगे जो डिजीज इन्फेक्शन नहीं हो उसमें, ठीक है। तो उसके बाद में एक्सक्लूजन, एक्सक्लूजन में क्या होगा कि हम कंप्लीटली एक ऐसा एरिया जहाँ पे कोई डिजीज है नहीं तो वहाँ पे डिजीज का या जो पैथोजन है उसके इंट्रैक्शन को अवॉइड करेंगे। ये कर सकते हैं हम सीड क्वारंटाइन से, सीड इंस्पेक्शन से, ठीक है। उसके बाद में इरेडिकेशन, इरेडिकेशन में वही कि जैसे पैथोजन स्प्रेड हो रहा है तो हम उसकी स्प्रेडिंग चेन को ब्रेक डाउन कर देंगे, ठीक है, जो वो स्प्रेड नहीं हो पाएगा और डिजीज कम को इन्फेक्शन करेगी। उसके बाद में प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन में हम क्या करेंगे, केमिकल स्प्रे कर सकते हैं। जैसे हमने एक प्लांट है उस पर फंजीसाइड स्प्रे किया तो वो जो फंजीसाइड है ना एक प्रोटेक्टिव लेयर बना देगा। ये जो प्लांट है इसकी लीफ पे ना एक प्रोटेक्टिव लेयर्स बन जाएगी और इसके बाद यहाँ पे जब कोई भी पेस्ट अटैक करेगा तो उससे वो डायरेक्टली प्लांट के कांटेक्ट में नहीं आएगा क्योंकि उसके बीच में फंजीसाइड की एक लेयर है तो वो डिजीज को डिजीज के इन्फेक्शन को रिड्यूस करती है। डिजीज रेजिस्टेंट वेराइटी देखो हर हर इंसेक्ट के लिए या हर पैथोजन के लिए सबसे ज़्यादा ये है कि वो जो उसका जो प्लांट है, होस्ट है, वो ससेप्टिबल होना चाहिए। अगर ससेप्टिबल नहीं होगा, उसमें रेजिस्टेंस होगा तो उस, वो इतना डिजीज कोज नहीं करेगा। तो बहुत सारी रेजिस्टेंस वेराइटी होती है अलग अलग जो हमारी डिजीज है उसके लिए अलग अलग वेराइटीज यूज़ की जाती है। थेरेपी, अब एक बार हम, ये हमारे क्यूरेटिव मेजर्स थे जो हमें यूज़ करनी चाहिए डिजीज आने से पहले। अब एक बार हमारे फील्ड में डिजीज आ गई तब हम क्या कर सकते हैं, हमें थेरेपी करनी चाहिए, प्लांट को क्योर करना चाहिए। लाइक कोई भी हम जैसे एक प्लांट है उसकी लीव्स में डिजीज आई हुई है, उसकी ब्रांचेज में है, तो हम उन ब्रांच को कट करेंगे और वहाँ पे फंजीसाइड लगा देंगे ताकि वो फर्दर इन्फेक्शन ना हो उसमें, ठीक है। तो वो हम उसको प्रिवेंट करेंगे। उसके बाद में हम देखते हैं criteria of IDM modules development. हम ऐसे तो है नहीं कि हम IDM मॉड्यूल्स हर किसी क्रॉप के लिए डेवलप कर लेंगे हैं, क्योंकि ये एक इसकी हमें बहुत सारे ट्रायल्स लगाने पड़ेंगे, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करने होंगे, तब जाके हम एक IDM मॉड्यूल्स दे सकते हैं। तो ये हर क्रॉप के लिए नहीं दिया जा सकता, ये उन क्रॉप के लिए दिया जा सकता है जिसमें ये कुछ क्राइटेरिया फुलफिल करती हैं। जैसे crop vital national importance, like crop ऐसे नहीं होना चाहिए कि अगर उसमें कोई भी सीवियर डिजीज आ रही है और उससे हमारी इकोनॉमी पे कोई इफेक्ट ही नहीं पड़ा। अगर इफेक्ट नहीं पड़ा तो हमें क्या जरूरत है IDM मॉड्यूल अप्लाई करने की उसके लिए। तो क्रॉप का नेशनल इंपॉर्टेंस होनी चाहिए, हमारी इकोनॉमी पे उसका इफेक्ट होना चाहिए। Serious loss caused by the pathogen and pest, ऐसे भी नहीं है कि वो थोड़ा बहुत जो पेस्ट है वो थोड़ा बहुत लॉस कर रहा है, नहीं, अच्छा खासा उसको डैमेज करना चाहिए क्रॉप को, तभी जाके हम उसके लिए IDM देंगे ना, क्योंकि हमारे फंजीसाइड से तो कुछ हो नहीं रहा है, केमिकल्स का यूज हम कर चुके हैं, कर करके थक चुके हैं, अब उनसे कुछ नहीं हो रहा है, तो हमें IDM मॉड्यूल्स अप्लाई करना पड़ेगा। Inadequate control by use of organic pesticides, तो इसमें कि जो ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड्स यूज, उनका इनएडिक्वेट यूज करेंगे। फिर use of pesticide in generating problems, अगर हम वहां पे पेस्टिसाइड और केमिकल फर्टिलाइजर का केमिकल डाल रहे हैं तो उससे प्रॉब्लम ही हो रही है, उससे वो चीज क्योर नहीं हो रही है, तो जाके हम उसके लिए IDM मॉड्यूल्स देंगे। तो ये तीन चार क्राइटेरिया है IDM मॉड्यूल्स के लिए। अब इसके बाद में हम देखते हैं बेनिफिट ऑफ IDM. IDM के बेनिफिट क्या-क्या होते हैं। तो फार्मर की इनकम बढ़ेगी, ठीक है, क्योंकि हम IDM में प्लांट की ओवरऑल हेल्थ देख रहे हैं। अगर उसकी हेल्थ अच्छी होगी तो यील्ड ज़्यादा होगी और यील्ड ज़्यादा होगी तो उससे इनकम बढ़ेगी। Ten percent crop yield crop की यील्ड बढ़ेगी, ठीक है, और eighty percent reduce insecticide use, क्योंकि हम इसमें कल्चरल, बायोलॉजिकल, मैकेनिकल, फिजिकल सारी प्रैक्टिसेस यूज कर रहे हैं तो हमारे इंसेक्टिसाइड का यूज कम होगा। Not effect ecosystem, ecosystem पे कोई भी नेगेटिव इफेक्ट नहीं पड़ रहा है, ना हमारी सोइल पे कोई नेगेटिव इफेक्ट पड़ रहा है कि सोइल की फर्टिलिटी खराब हो रही है, उसकी स्ट्रक्चर पे कोई नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है। Increase saving of farmers, farmer के प्रॉफिट ज्यादा देगा तो उसकी सेविंग ज्यादा होगी। Reduce farmer risk, farmer risk reduce कर रहा है। Reduce health of care cost.
तो इसमें है कि जो हमारा प्लांट है उसको केयर, उसकी हेल्थ के लिए हमें कम पैसे पे करने पड़ रहे हैं ना हमारे, क्योंकि हम इसमें कुछ मैकेनिकल मैकेनिकल यूज़ कर रहे हैं प्रैक्टिसेस, कुछ कल्चरल प्रैक्टिसेस यूज़ कर रहे हैं, तो वो इतनी कॉस्टली नहीं होगी। और हमने इसकी डेफिनेशन में भी देखा था कि IDM मॉड्यूल्स हैं वो कॉस्ट इफेक्टिव होने चाहिए, क्योंकि फार्मर उनको तभी यूज़ करेगा जब वो कॉस्टली नहीं होंगे। उसके बाद में डिसएडवांटेजेस ऑफ IDM. IDM के डिसएडवांटेजेस में क्या होता है कि इसमें केयर ज़्यादा चाहिए होगी, क्योंकि ऐसा है नहीं कि फंजीसाइड हमने एक बार स्प्रे कर दिया तो उसके बाद हमें कोई उसकी केयर नहीं है, लेकिन हमें बार बार कल्चरल प्रैक्टिसेस करनी पड़ रही है, ठीक है ना, तो उसके लिए हमें उसकी केयर ज़्यादा चाहिए होगी। नीड मोर प्लानिंग, हमें एक प्लान बनाना होगा पूरा IDM मॉड्यूल्स, लाइक एक सीरीज बनानी होगी कि सबसे पहले जब हमने सोइंग की है तब हमारा कि जो हमारा सीड मटेरियल है उसमें कोई डिजीज़ नहीं होनी चाहिए। जब हम कोई जब सोइंग कर दी उसके बाद में हम इंटरकल्चरल ऑपरेशंस कर रहे हैं, उसके बाद में कौन सा स्प्रे किस टाइम पर कर रहे हैं, तो ये सारी प्लानिंग करनी पड़ेगी हमें उसमें। फिर ये costly due to the regular care, क्योंकि स्किल पर्सन चाहिए इसकी केयर करने के लिए और ये कॉस्टली प्रोसेस है। इसमें एनर्जी एंड टाइम कंज्यूमिंग, क्योंकि ज़्यादा टाइम लग रहा है, एक बार एक ही नहीं, ये एक सीरीज है तो हमें पूरे सोइंग से लेके हार्वेस्टिंग तक हमें प्लांट की केयर करनी पड़ रही है, तभी ज़्यादा केयर चाहिए, तभी ज़्यादा एनर्जी और टाइम कंज्यूमिंग है। Skill person and labour, skill person और लेबर चाहिए उसके लिए, क्योंकि ऐसे हर कोई पर इंसान उस चीज़ को ऑपरेट नहीं कर सकता ना, जिसको कोई नॉलेज ही नहीं होगा वो कैसे उसको अप्लाई करेगा। उसके बाद में नॉलेज नॉलेज और स्किल चाहिए। फिर need more technology for implementation of IDM modules, क्योंकि IDM मॉड्यूल्स के लिए कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं, कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी भी हैं जो अभी इतनी ईजीली।